Hello everyone and welcome back to your own channel Deep Asset. I hope you are doing well and learning something from our content. तो आज हम बात करने वाले हैं कैसे हम kotak neo का यूज़ करते हुए kotak Securities में IPO के लिए अप्लाई करेंगे। लेकिन इसके पहले कि मैं इस वीडियो की शुरुआत करूं, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही शानदार वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये है हमारा kotak neo का प्लेटफॉर्म। अगर इसमें IPO को प्लेस करना है तो सबसे पहले हमें इन्वेस्ट वाले सेक्शन पे जाना होगा और इन्वेस्ट पे क्लिक करते ही हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहां पे आपको बाय बैक IPO और म्यूचुअल फंड्स दिखाई देगा। तो सिंपली आपको IPO पे क्लिक करना है। आप जैसे ही IPO पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जहां पे जितने भी IPO फिलहाल चल रहे होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। जैसे कि मुझे अभी अप्लाई करना है ड्रीम फॉक्स IPO में, तो यहाँ पे बाय का option आ रहा है जिसका एक ओपनिंग डेट है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त और क्लोज हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त को। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है कि आपको इस पर बाय पे क्लिक करना होगा। जब आप बाय पे क्लिक करोगे तो आपके सामने पूरे ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा जहाँ पे आपको सिलेक्ट IPO का option होगा, जहाँ पे ऑटोमेटिक वो IPO सिलेक्ट होगा। इसके बाद आपको पेमेंट कैसे करना है, तो पेमेंट अगर आपको यूपीआई से करना है, आप किस कैटेगरी में आते हो, एच एन आई कैटेगरी में आते हो या रिटेल कैटेगरी में आते हो, तो आप, मुझे पता है आप रिटेल कैटेगरी में आते होगे तो ये पहले से सिलेक्ट होगा, आप उसे सिलेक्ट ही रहने दोगे। फिर यहाँ पे कुछ IPO से रिलेटेड आपको बताया गया होगा कि कब ये ओपन हो रहा है, कब क्लोज हो जाएगा, इसकी मिनिमम क्वांटिटी कितनी है, मैक्सिमम क्वांटिटी कितनी है, मल्टीपल क्वांटिटी 46 में होना चाहिए और यहाँ पे मिनिमम प्राइस और मैक्सिमम प्राइस दिया रहेगा। इसी के बीच में आपको IPO को प्लेस करना होगा। इसके बाद आपको अपना यूपीआई आईडी डालने का यहाँ पे option आ जाएगा, जहाँ पे आप जो भी यूपीआई आईडी यूज़ करते हो, जैसे फ़ोनपे हो गया, गूगल पे हो गया, या जो भी आप यूपीआई यूज़ करते हो उसका आप यहाँ पे डाल सकते हो। अगर आप फ़ोनपे यूज़ करते हो तो आपका जो भी आईडी है और यहाँ से आप उसका देख सकते हो कि at the rate of Y B L आपका फ़ोनपे का है, at the rate free charge हो गया। ऐसे ही आपको अपने यूपीआई आईडी में जो देखने को मिलेगा उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। एक बार जब अपना यूपीआई आप डाल दोगे उसके बाद आपको बिड प्राइस डालना होगा। तो यहाँ पे bid at cut off price आपका option आएगा, जिसे आपको हमेशा ऑन रखना है। आपको जब भी अप्लाई करना होगा तब वो कट ऑफ प्राइस पे ही अप्लाई करना होगा। जैसे इस IPO में आप देख सकते हो कि 308 से लेकर 326 का अगर प्राइस है तो मुझे कितना 326 पे जो मैक्सिमम प्राइस है उस पर मुझे अप्लाई करना है। तो आप यहाँ पे हमेशा कट ऑफ प्राइस ही यूज़ करने वाले हो, तभी आपको IPO अलॉट हो सकता है, राइट। और यहाँ पे अपना आपको क्वान्टिटी डाल देनी है कि आपको कितनी क्वान्टिटी इसमें चाहिए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 46। अगर आप यहाँ पे कट ऑफ प्राइस पे आप, आप अगर नहीं डालते हो तो आप इसे चेंज भी कर सकते हो। तब आपको यहाँ पे ये option मिल जाएगा लिखने के लिए। तो आपको हमेशा 46 के मल्टीपल में रखना होगा। और आप चाहते हो कि नहीं मैं तो मिनिमम प्राइस में ही IPO लगाना चाहता हूँ तो आप 308 लगाओगे, लेकिन मैं आपको ये एडवाइस नहीं दूंगा क्योंकि आपको फिर IPO अलॉट ही नहीं होगा। तो आपको हमेशा कट ऑफ प्राइस ही करनी है। जैसे ही आप कट ऑफ प्राइस करोगे आपका जो ये option हो जाएंगे वो क्लोज हो जाएंगे और यहाँ पर आपका टोटल अमाउंट चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे आपको दिखाई देने लगेगा। इतना आपको पे करना होगा आपने यूपीआई ऐप से। यहाँ पे आपको I have read understood and accept पे आपको यहाँ पे क्लिक करनी है और उसके बाद सिंपल आपको प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देना है।
इसके अगले पेज पे आपके सारे डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे। आपको एक बार फिर से एक्सेप्ट एंड कन्फर्म पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे आपको पूरा ऑर्डर जो होगा सक्सेसफुल दिखाई देगा और यहाँ पे आप order placed and receive successfully का आपको दिख जाएगा, मतलब आपने सही तरीके से जो IPO है kotak securities में प्लेस कर दिया है। और हाँ, यहाँ पे आप जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे प्लेस अनदर ऑर्डर का भी option आएगा, जैसे कि आपको अवॉइड करना है, सिंपली आपको बैक चले जाना है और आपको वेट करना है कब आपने जो यूपीआई आईडी दी हुई है उस पर आपका नोटिफिकेशन आता है और आपको पेमेंट करना होगा। जब पेमेंट अब मेरे पास नोटिफिकेशन आ जाता है तो मैं आगे वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। अगर आपको इस IPO का ऑर्डर स्टेटस चेक करना है तो आपको फिर से बैक जाकर फिर से ऐप को ऑन ओपन करना होगा, फिर आपको इन्वेस्ट पे क्लिक करना होगा, फिर आपको IPO वाले सेक्शन पे क्लिक करना होगा। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने फिर से वो इंटरफेस ओपन होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको मॉडिफाई ऑर्डर का option दिख जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करनी है। जब आप मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑल का option आपको सेलेक्ट करना है। फिर आप सिंपली यहाँ पे देख सकते हो कि नीचे की तरफ में जो मैंने अभी IPO प्लेस किया था वहाँ पे स्टेटस इन प्रोसेस दिखा रहा है। अगर आपको इसको कैंसिल करना है या फिर कुछ भी मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ से मोर option पर क्लिक करके इसे आप मॉडिफाई या कैंसिल कर सकते हो। तो फाइनली फ़ोनपे की तरफ से हमारे फ़ोन पे एक नोटिफिकेशन आ चुका है कि you have received an auto pay request. आप सिंपली यहाँ पे क्लिक टू एक्सेप्ट पे क्लिक करोगे, फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे पूरे डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, पेमेंट डिटेल्स, और यहाँ पे चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे रुपीज़ और यहाँ पे पे और डिक्लाइन का option आएगा। तो आपको सिंपली पे पे क्लिक करना है और आगे फॉरवर्ड कर देना है। इसके बाद आपको अगले पेज पे अपना यूपीआई पिन, पिन डालना होगा जो आपने सेट किया होगा, और उसके बाद आपका ऑटो पे जो होगा ऑटो पे सेट सक्सेसफुल सक्सेसफुली का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। इसके बाद आपका पेमेंट जो सक्सेसफुल हो जाएगा तो आप अपने ऑटो पे के पेज पे जाओगे। आप जो भी ऐप यूज़ कर रहे हो, गूगल पे करो, फ़ोन पे करो, जैसे मैं अभी फ़ोन पे यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे एक माई ऑटो पे करके एक सेक्शन बना होगा। तो आप वहाँ पे देख सकते हो कि ऊपर में ही यहाँ पे लिख कर आएगा fourteen thousand ninety nine six is blocked in your account and will be debited by thirteen September. तो यहाँ पे पेमेंट आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। और पेमेंट होने के कुछ देर बाद आपको फिर से IPO सेक्शन में जाकर अगर आप अपना स्टेटस चेक करते हो तो यहाँ पे प्रोसेस्ड दिखाएगा, मतलब कि आपका जो भी IPO apply करने का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है। इसके पहले यहाँ पे प्रोसेसिंग दिखा रहा था, अभी यहाँ पे प्रोसेस्ड दिखा रहा है, मतलब कि आपका जो भी सारी प्रोसेस थी आपने कर चुका है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका जो ये कंसेप्ट है वो आपका क्लियर हो गया होगा। फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे मुझसे पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आगे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलते हैं। तो मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में एक नए एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, thanks for watching.